दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि 17 जून को हुई कंचनजंगा एक्सप्रेस ट्रेन की दुर्घटना कैसे हुई, इस दुर्घटना का क्या कारण था और इसमें गलती किसकी थी, लोकोपायलट या फिर स्टेशन मास्टर। तो इन सभी सवालों का जवाब जानने के लिए वीडियो को पूरा देखें। दोस्तों 16 जून को अगरतला से प्रस्थान करने वाली गाड़ी संख्या एक सौ इकतीस चौहत्तर अगरतला सियालदा कंचनजंगा एक्सप्रेस अगले दिन सुबह के करीब आठ बजकर सत्ताईस मिनट पर न्यू जलपाईगुड़ी जंक्शन से लगभग 10 किलोमीटर आगे रंगापानी स्टेशन पहुंचती है। और यहाँ इस ट्रेन को रंगापानी स्टेशन के स्टेशन मास्टर द्वारा टीए 912 दिया जाता है। तो सबसे पहले तो यह जान लेते हैं कि टीए 912 क्या होता है और इसे क्यों दिया जाता है। दोस्तों टीए 912 में टीए का मतलब ट्रेवल अथॉरिटी होता है और इस टीए 912 अथॉरिटी को तब दिया जाता है जब उस सेक्शन में पड़ने वाले सिग्नल खराब हो जाते हैं। तो टीए 912 उस स्टेशन के स्टेशन मास्टर द्वारा वहां से जाने वाली ट्रेन के लोकोपायलट को दिया जाता है, जिस ट्रेन को वहां से आगे ले जाना होता है। इस टीए 912 में बस सारी जानकारी भरी होती है कि कहां से कहां तक सिग्नल खराब है और किस किस खराब सिग्नल जो अगर रेड एस्पेक्ट भी दिखा रहा है तो लोकोपायलट उसे पार कर सकता है। यह सारी जानकारी लिखी होती है। दोस्तों, रंगापानी स्टेशन जिस रूट पर पड़ता है वहां ऑटोमेटिक सिग्नलिंग है, जहां ऑटोमेटिक सिग्नल कंट्रोल होती है। ऑटोमेटिक सिग्नलिंग में रेड सिग्नल आने से पहले का सिग्नल येलो होता है, जहां 30 की रफ्तार में ट्रेनें चलानी होती है। उससे पहले का सिग्नल डबल येलो होता है, जहां 60 की रफ्तार में ट्रेनें चलानी होती है। और उससे पहले का सिग्नल ग्रीन होता है, जहां ट्रेनों को उस रूट की मैक्सिमम रफ्तार से चलाना होता है। इस तरह से ऑटोमेटिक सिग्नल के माध्यम से पहले ही पता चल जाता है कि आगे का क्या सिग्नल होने वाला है। लेकिन 17 जून की सुबह साढ़े पाँच बजे रंगापानी और चटेर होल्ट के बीच ऑटोमेटिक सिग्नलिंग बारिश होने के कारण खराब हो जाती है, जिस कारण टीए 912 देकर ट्रेनों का परिचालन किया जा रहा था। और कंचनजंगा एक्सप्रेस जो लगभग साढ़े आठ बजे रंगापानी स्टेशन पहुंची थी, उससे पहले वहां से सात ट्रेनों को टीए 912 देकर निकाला जा चुका था। रंगापानी के स्टेशन मास्टर द्वारा अथॉरिटी लेने के बाद कंचनजंगा एक्सप्रेस वहां से खराब सिग्नल जो रेड एस्पेक्ट शो कर रहे थे, अथॉरिटी मिल जाने के कारण उनको पार कर रही थी। लेकिन चटेर से पहले किसी कारण से यह ट्रेन मेन लाइन पर खड़ी हो जाती है। हो सकता है कि किसी ने उस वक्त कंचनजंगा एक्सप्रेस में चैन खींचा हो। कंचनजंगा एक्सप्रेस के रंगापानी स्टेशन से निकल जाने के लगभग 10 मिनट बाद ही वहां से एक मालगाड़ी को अथॉरिटी दी जाती है कि आगे सिग्नल खराब है और आप इस परमिशन से रेड एस्पेक्ट शो करने वाले सिग्नल को पार कर सकते हैं।
तब वह मालगाड़ी रंगापानी स्टेशन से निकलकर चटेर होल्ट की तरफ़ बढ़ती है और उसी लाइन पर खड़ी कंचनजंगा एक्सप्रेस के साथ इस मालगाड़ी की टक्कर हो जाती है, जिसमें ऑफिशियल डाटा के अनुसार मालगाड़ी के लोकोपायलट कंचनजंगा एक्सप्रेस के गार्ड सहित कुल आठ लोगों की मौत हो जाती है। उस दिन कंचनजंगा एक्सप्रेस में सबसे पीछे एक एसएलआर कोच और उससे पहले दो पार्सल वैन कोच लगा हुआ था। अगर पार्सल वैन नहीं होता तो इस दुर्घटना में और भी ज़्यादा जाने जा सकती थी। लेकिन इसमें समझने वाली बात यह है कि सिग्नल फेल होने की स्थिति में ब्लॉक सिग्नल का इस्तेमाल किया जाता है, जिसके अनुसार जब एक स्टेशन से ट्रेन खुलने के बाद जब तक वह दूसरे स्टेशन नहीं पहुँच जाती है, तब तक पीछे से किसी दूसरे ट्रेन को आगे ले जाने की परमिशन नहीं दी जाती है। तो फिर स्टेशन मास्टर द्वारा मालगाड़ी के लोकोपायलट को मालगाड़ी आगे ले जाने की परमिशन क्यों दी गई? इसके साथ ही यह भी पता चला है कि मालगाड़ी की कंचनजंगा से टक्कर के समय उसकी रफ्तार 45 किलोमीटर प्रति घंटा थी, जबकि मालगाड़ी के लोकोपायलट को यह पता था कि सिग्नल खराब है तो नियमानुसार तो ट्रेन को 15 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से ही आगे ले जाना चाहिए था, जिससे अगर ट्रैक पर किसी भी तरह की कोई बाधा हो तो कम रफ्तार होने से समय रहते ट्रेन को रोका जा सके। तो उस समय मालगाड़ी की रफ्तार इतनी ज़्यादा क्यों थी और स्टेशन मास्टर द्वारा कंचनजंगा एक्सप्रेस के दूसरे स्टेशन पर पहुँचने से पहले ही पीछे से मालगाड़ी को आगे ले जाने की अथॉरिटी क्यों दी गई? कुल मिलाकर कहें तो इसमें किसी एक की गलती नहीं थी, कहीं ना कहीं पूरे रेलवे की टीम से ही गलती हुई है और इस पर अभी सीआरएस टीम द्वारा जांच की जा रही है। वैसे आप लोगों को क्या लगता है, इसमें किसकी गलती थी और क्या इस दुर्घटना को टाला जा सकता था? अपनी राय कमेंट बॉक्स में जरूर बताएँ।